गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज के ऑनलाइन क्लास में हम लोग पुष्पी पादपों की आकार की पढ़ेंगे, ठीक है? morphology ऑफ फ्लावरिंग प्लांट। तो आकार की या morphology होती क्या है उसको सबसे पहले समझेंगे। तो किसी भी जीव की जब हम बाह्य संरचना की अध्ययन करते हैं या बाह्य आकार आकृति की जब हम अध्ययन करते हैं तो उसको ही क्या कहा जाता है? आकार की कहा जाता है, morphology कहा जाता है। देखो, कोई भी पौधा है या कोई भी जीव जंतु है, उसकी बाह्य संरचना के आधार पर हम क्या करते हैं, उस जीवों को पहचानते हैं। अगर दो पौधा आपको ला के दे दिया जाएगा तो आप उसको कैसे पहचानेंगे? तो फर्स्ट उसकी जो अध्ययन होती है उसको वर्गीकरण करने के लिए या उसको पहचानने के लिए तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, उसके बाह्य आकारों को देखते हैं कि उसकी पत्ती की संरचना कैसे है, उस पौधे की तना कैसे है, उसमें फूल कैसा लगता है, उसका फल कैसे है, और उस बाह्य आकार के आधार पर हम आइडेंटिफाई करते हैं कि ये पौधा आम का है या ये नींबू का है या ये बरगद का है ना। तो उसे ही वह जीव जिसकी बाह्य आकार या बाहरी संरचना का जब हम अध्ययन करते हैं तो उसे हम आकार की या morphology कहते हैं। इसका महत्व क्या क्या है? तो महत्व उसके हम पहचान के लिए, जीवों के पहचान के लिए आकार की का महत्व होती है, जीवों के वर्गीकरण के लिए उसकी महत्व होती है, उसकी पारिस्थितिक अध्ययन के लिए महत्व होती है, जीवों की आयु पता करने के लिए इसकी महत्व होती है, जीवों में संकरण के परिणाम का पता इससे लगता है, जीवों में होने वाली कई रोग होती है जिसका पता हम उसके आकार की संरचना से कर सकते हैं। तो ये सभी उसके महत्व है। फिर है पौध पुष्पी पादप के भाग होते हैं, ठीक है। तो पुष्पी पादप जो होती है वो दो भागों से बनी होती है। जैसे कोई भी बीज है तो बीज जब अंकुरित होती है तो एक भाग क्या होती है, ऊपर की ओर जाती है और एक भाग क्या होती है, नीचे की ओर आती है। तो ये जो भाग होती है ये क्या होती है, ये होती है पृथ्वी और मिट्टी की ओर होती है, पृथ्वी की ओर, और एक भाग जो होती है वो ऊपर की ओर जाती है, है ना। तो जो भाग नीचे मिट्टी के नीचे की ओर आती है उसको हम जड़ तंत्र, और जो मिट्टी के ऊपर की ओर जाती है उसको हम प्ररोह तंत्र कहते हैं। ये वाली भाग क्या कहलाएगी, प्ररोह तंत्र, और ये वाली भाग क्या कहलाएगी, जड़ तंत्र कहलाती है। तो इस प्रकार से पौधे के दो भाग होते हैं। एक भाग को हम जड़ तंत्र, जिसको नीचे वाली भाग को जड़ तंत्र जिसको सूट सिस्टम, और ऊपर वाली भाग को प्ररोह तंत्र जिसको इसको रूट सिस्टम और ये सूट सिस्टम कहलाती है। और दोनों एक दूसरे के विपरीत होती है। देखना प्रायः क्या होती है, जड़ जो होती है मिट्टी के नीचे मतलब धनात्मक गुरुत्ववर्ती होती है और ऋणात्मक प्रकाशानुवर्ती होती है। उसी प्रकार से जो प्ररोह तंत्र होती है, सूट सिस्टम जो होती है, ये क्या होता है, ऋणात्मक गुरुत्वानुवर्ती और धनात्मक प्रकाशानुवर्ती होती है, क्योंकि ये प्रकाश की ओर आगे जाती है। इसमें हमेशा पत्ती, फूल और तना ये सभी लगती है और इसमें क्या होती है, प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक जड़ें पाई जाती है।
यहाँ पर ये डायग्राम उसी का है। ये जो होती है बीज होती है, जब ये अंकुरित होती है तो इसका दो भाग होता है, एक जो होती है जड़ तंत्र और एक जो होती है प्ररोह तंत्र का निर्माण करता है। फिर जड़ की आकारिकी, तो जड़ पौधे का वह भाग जो बीजों के अंकुरन के समय मूलांकुर से बना होता है उसको हम क्या कहते हैं, जड़ कहते हैं ना। जो प्रकाश के विपरीत जाएगी और भूमि के वृद्धि तक जाती है वो क्या कहलाती है, जड़ कहलाती है। जड़ जो होती है वो दो प्रकार की होती है, एक जो होती है उसको मूसला जड़ और एक जो होती है उसको अपस्थानिक जड़ कहते हैं। मूसला जड़ को इंग्लिश में टैप रूट भी कहा जाता है और अपस्थानिक जड़ को एडवेंटेज रूट कहा जाता है। दोनों में अंतर क्या होती है, ये जो जड़ होती है इसमें एक मुख्य जड़ होती है जो बहुत ही मोटी होती है, इसे ही प्राथमिक जड़ कहते हैं। प्राथमिक जड़ से जो और जड़ें निकलती है उसको द्वितीयक जड़ कहती है और द्वितीयक जड़ से और पतली पतली ये जो रेशे के समान जड़ निकली है वो तृतीयक जड़ कहलाती है। तो इस प्रकार इसका निर्माण होता है। इसमें क्या होता है, अपस्थानिक जड़ में अपस्थानिक जड़ जो होती है वो रेशेदार होती है, रेशे के समान बहुत सारी जड़ें होती है। इसमें किसी प्रकार की द्वितीयक, तृतीयक या प्राथमिक जड़ नहीं होते हैं। इसमें सभी जड़ समान आकृति के रेशे के समान, फाइबर्स के समान होती है। इसी कारण से इसको रेशेदार जड़ भी कहा जाता है। दो नाम से इसको जाना जाता है, अपस्थानिक जड़ या रेशेदार जड़। जब इसका दोनों का अंतर आप लिखेंगे तो इसमें लिख सकते हैं जो मूसला जड़ होती है इसमें एक मुख्य जड़ होती है और जो प्राथमिक और द्वितीय, द्वितीयक तृतीयक जड़ भी पाई जाती है, लेकिन इसमें कोई प्राथमिक द्वितीयक तृतीयक जड़ नहीं पाई जाती है। ये रेशे फाइबर्स के समान होती है। ये हमेशा द्विबीजपत्री पौधों में उगती है, जैसे मटर है, चना है, तुअर है, अरहर है। और ये हमेशा एक बीजपत्री जैसे धान, गेहूं, मक्का, बाजरा, ये सबके में जड़ पाई जाती है। ये जो जड़ होती है इसमें कुछ निश्चित शाखाएं निकलती है, ये अनियमित शाखाओं के द्वारा निकलती है। ये जो जड़ होती है वो अधिक गहराई तक जाती है पृथ्वी की और एक कम गहराई तक जाती है। तो इस प्रकार से दोनों का आप डिफरेंस लिख सकते हैं। फिर जड़ के कुछ प्रमुख लक्षण होती है, तो जो मैं बता रही हूँ वही प्रमुख लक्षण है। क्या होता है, जड़ जो होती है वो गुरुत्व, धनात्मक गुरुत्वानुवर्ती, गुरुत्वानुवर्ती होती है, मतलब मिट्टी के अंदर की ओर जाती है, और वो ऋणात्मक प्रकाशानुवर्ती होती है। जड़ जो होती है वो मुख्य रूप से क्या करती है, पौधों को एक स्टेबल करती है, बांध कर रखती है। और जड़ का मुख्य कार्य और क्या होता है, देखो अधिकतर जो जड़ें होती है वो ब्राउन कलर की हो जाती है, मिट्टी के अंदर होने के कारण भूरे कलर की हो जाती है। लेकिन कुछ जड़ें जो होती है वो क्या होती है, हरे कलर की होती है। बहुत समय तक प्रकाश के में रहने के कारण वो हरा कलर के हो हरा रंग की हो जाती है, जिसके कारण वो प्रकाश संश्लेषण भी करता है। जैसे एग्जाम्पल आर्किड और टीनोस्पोरा, ये जो पौधे होती है इसकी जड़ें हरी होती है, हरी कलर की, और ये प्रकाश संश्लेषण में भाग भी लेता है। उसी प्रकार का जड़ और क्या होती है? जड़ का मुख्य कार्य जड़ों पर कलिकाएँ उत्पन्न नहीं होती है। जड़ में कोई पर्व एवं पर्व संधि नहीं पाई जाती है। भूमि में रहने के कारण जड़ों का रंग कैसा होता है? मटमैला कलर का होता है। ये सभी इसकी प्रमुख लक्षण होती है। अगर क्वेश्चन आता है कि जड़ की प्रमुख लक्षण लिखिए तो ये सबको आप लोगों को लिखना पड़ेगा। यहाँ पर फिर दिया है कि जड़ की बाह्य संरचना, जड़ की संरचना जो होती है वो पाँच भागों में इसमें बांटा गया है। जो जड़ की सबसे नीचे भाग होती फर्स्ट उसको रूट कैप कहते हैं। रूट कैप, ये कैप यहाँ पर छोटा सा कैप के समान संरचना होती है जो फर्स्ट क्या कहलाती है, रूट कैप कहलाती है। रूट कैप के ऊपर वाली जो भाग होती है उसको ग्रोइंग रीजन बोलते हैं। यहाँ पर कोशिकाओं का निर्माण होता है। फिर इसके ऊपर 2.2 भाग होती है।